नमस्कार, आप देख रहे हैं TPV News और मैं हूं आपके साथ आयुषी महर्षि। यूपी चुनाव 2022 में Samajvadi Party को मिली करारी हार के बाद अखिलेश यादव विपक्षियों के साथ अपनी पार्टी के भी नेताओं के निशाने पर है। उनके पार्टी के कार्यकर्ता उनके मुश्किलें बढ़ा रहे हैं। हाल ही में जहां शिवपाल की Bjp से नजदीकियां बढ़ाने की खबर आ रही थी, वहीं आजम खान के समर्थकों ने भी अखिलेश की मुश्किलें बढ़ा दी है। दूसरी ओर राजनीतिक दल भी Sapa से आजम खान की नाराजगी का फायदा उठाने की होड़ में लगे हुए हैं, जिसमें सबसे पहले नाम आता है Asududin Owaisi का। वहीं पार्टी AIMIM प्रदेश प्रवक्ता के मोहम्मद फरहान Samajvadi Party के विधायक और पूर्व मंत्री आजम खान को अपने खेमे में लेने के लिए तैयार है। AIMIM ने जेल में बंद आजम खान को पत्र लिखकर उन्हें पार्टी में शामिल होने का आग्रह किया और कहा कि अखिलेश यादव मुसलमानों के हितैषी नहीं हैं, इसलिए आप हमारे साथ आइए। उन्होंने अपनी चिट्ठी में लिखा, वह मुसलमानों को सिर्फ वोट बैंक की तरह समझते हैं। पिछले तीन सालों से आजम खान और उनके परिवार के लिए अखिलेश यादव और उनके सिपह सालारों ने कोई ठोस आवाज नहीं उठाई। इस दौरान AIMIM प्रवक्ता मोहम्मद फरहाद ने आजम खान से जेल में मुलाकात का समय भी मांगा है। तो चलिए फिलहाल के लिए सिर्फ इतना ही। इसी तरह के लेटेस्ट अपडेट के लिए देखते रहिए TPV News. नमस्कार।